हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अजीत और आप देख रहे हैं हमारा चैनल ए एस आर कोचिंग। आज की हमारी स्टोरी का नाम है जस्टिस यानी न्याय। Once a cruel man killed a merchant for money. एक बार एक निर्दयी आदमी ने एक व्यापारी को पैसों के लिए मार दिया। While he was trying to escape from the dead merchant's house, he was seen by the dead merchant's family member. जब वह भागने की कोशिश कर रहा था व्यापारी के घर से, मरे हुए व्यापारी के घर से, तो उसे व्यापारी के फैमिली मेंबर्स के द्वारा देख लिया गया। दे ऑल शाउटेड, वे सभी चिल्लाए। And a huge crowd started chasing the murderer, और खूनी को बहुत सारे लोगों ने पीछा करना शुरू कर दिया। The murderer ran out of the city, जो खूनी था वो शहर के बाहर भाग गया। Soon he reached a river, जल्दी ही वह एक नदी के पास पहुंचा। Suddenly a lion came to attack him, अचानक एक शेर उसके पास हमला करने के लिए आया। The murderer climbed up a tree to save his life, खूनी जो है अपनी जान बचाने के लिए पेड़ के ऊपर चढ़ गया। After some time he heard a rustle of leaves, कुछ समय के बाद उसे सरसराहट की, पत्तों के सरसराहट की आवाज़ आई। ही लुक्ड अबव, उसने ऊपर देखा, and saw a large cobra, और एक बड़ा सा कोबरा सांप देखा। In the branches of the tree, पेड़ों की शाखाओं में उसने एक बड़ा सा कोबरा देखा। It was about to bite the murderer, वह सांप उसे काटने ही वाला था। Then the murderer jumped into the river, फिर वो खूनी तुरंत नदी में कूद गया। But it was the end of his life now, लेकिन अब उसकी ज़िंदगी का अंत आ गया था। The crocodiles of the river tore his body to pieces, नदी के मगरमच्छों ने उसकी बॉडी को टुकड़े टुकड़े कर दिया था। Nature had served justice to the murderer, प्रकृति ने खूनी के साथ न्याय किया। He had ended someone's life, so nature ended his life. उसने किसी की ज़िंदगी ख़त्म की थी तो प्रकृति ने उसकी ज़िंदगी ख़त्म कर दी। तो अब हम इसके न्यू वर्ड्स को देख लेते हैं। क्रूअल का मतलब होता है निर्दयी यानी बेरहम। स्केप मतलब बच निकलना। मर्चेंट यानी व्यापारी। शाउटेड चिल्लाना। ह्यूज क्राउड भारी भीड़। रसल सरसराहट यानी सरसर की आवाज़। टोर यानी फाड़ना। टीयर माने फाड़ना होता है, उसकी सेकंड फॉर्म टोर। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। धन्यवाद।